हेलो फ्रेंड्स वॉल्कम आपका हमारे इस टेकनिकल मैदा वीरूप चैनल में और मैं हूँ आपका दोस्त मैदावालम दोस्तो एक बड़ी न्यूस सामने आई है न्यूस यह है कि कैरी मिनाथी नहीं जो वीडियो अपलोड किया था यूट्यूब वर्स टिक टॉप के उपर उस वीडियो को यूट्यूब ने डिलीट कर दिया है अगर आप YouTube पे जागे उस वीडियो को सर्च करेंगे तो वो वीडियो आपको नहीं देखेगी क्योंकि उस वीडियो को YouTube ने रिमूव कर दिया है अगर उस वीडियो का लिंक आपको कहीं से भी मिलता है जैसे Facebook, WhatsApp ट्यूटर और उसका आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पर ये चीज़ शो होगा कि ये वीडियो YouTube के Community Guidelines के खिलाफ है इसलिए इस वीडियो को रिमूव कर दिया गया है लेकिन अब सवाल ये उटता है कि YouTube को अगर वीडियो रिमूव करना ही था अगर हम व्यूज के बात करें तो 70 मिलियों के असपास सिर्फ व्यूज थे और लाइक्स 10 मिलियों प्लस लेकिन अफसोस की बात ये है कि वो वीडियो अब रिमूव हो चुका है शायद इसका कारण ये हो सकता है कि केरी मिनाटी अपने वीडियो में अब्यूज लेक्स ये है इसी वज़े से उनके वीडियो को डिलीट कर दिया गया है लेकिन अब सवाल ये उठता है कि केरी मिनाटी का ये पहला वीडियो नहीं था उनका शैनल ही रोस्ट वाला है मतलब आपने शैनल के रोस्टिंग करते हैं वह आज से नहीं बहुत पहले से रोस्टिंग कर रा है क्योंकि उनका यही काम है अब बात आते हैं कि वीडियो रिमूव होने के बाद czy recover हो सकता है या नहीं यैनि कि वापस आ सकता है कि नहीं तो मैं आपको बता आते हूँ कि वीडियो cient 95% chances है कि वीडियो recover हो सकता है क्योंकि जब भी कोई वीडियो किसी वाज़े से यूटुब remove करता है तो वो वीडियो यूटुब के server में रहता है तो appeal करने पर वो वीडियो recover हो जाता है in fact के लोगों का हुआ भी है खर जहां तक मुझे लगता है कि केरी मेनाटी के वीडियो पर report किया क्या है वो भी हजारों लाखों की संख्या में अब ये report करने वाले कौन लोग है आप बखो भी जाते हैं हो सकता है टिक्टॉकर्स लोगों नहीं report किया हूँ आपको क्या लगता है दोस्तों आप मुझे comment करके जरूर बताए क्या लिए जय हिंद जय भारत